हेलो, तो आज हमारा टॉपिक है व्हीटस्टोन ब्रिज, और व्हीटस्टोन ब्रिज में कुछ सर्टेन टाइप ऑफ सर्किट्स को हम सॉल्व करना सीखेंगे, राइट? ओके, तो हमें बात करनी है आज प्रिंसिपल ऑफ व्हीटस्टोन ब्रिज। और व्हीटस्टोन ब्रिज क्या होता है, उसका सर्किट कुछ इस तरह का होता है। ये व्हीटस्टोन ब्रिज है जिसमें एक, दो, तीन, चार रेजिस्टेंस तो होते ही हैं, बीच में एक और रेजिस्टेंस हो सकता है, पॉसिबल है, राइट? बीच में एक और रेजिस्टेंस हो सकता है, राइट? रेजिस्टेंस हो सकता है या फिर ये गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको समझना पड़ेगा। This is what, this is galvanometer, galvanometer, right? And what is galvanometer? कुछ लोगों को लगता है कि गैल्वेनोमीटर करंट रीड करता है। No no no, it doesn't read the current, right? Number one, doesn't read current, right? It just shows the presence of the current in the circuit. इस सर्किट में अगर करंट फ्लो हो रही होगी तो ये डिफ्लेक्शन देगा, इसकी नीडल होगी वो जीरो से डिफ्लेक्ट हो जाएगी, राइट? अगर करंट की डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगी तो डिफ्लेक्शन की डायरेक्शन भी अपोजिट हो जाएगी। That means it just shows the presence of the current in the circuit. Number two, it shows the direction of the current in the circuit, right? Okay, तो it just shows the presence of the current in the circuit. So यहाँ पे क्योंकि हम बात कर रहे हैं व्हीटस्टोन ब्रिज की, और व्हीटस्टोन ब्रिज की बात करेंगे तो galvanometer is an important factor, important thing to understand this principle, the Wheatstone bridge principle, right? तो galvanometer is what? Number one, it doesn't read the current, it just shows the presence of the current in the circuit. यानी कि सर्किट में अगर करंट फ्लो हो रहा है तो ये डिफ्लेक्शन शो करेगा, और करंट में अगर सर्किट में अगर करंट फ्लो नहीं हो रहा है तो ये इसका रिफ्लेक्शन ये जीरो पे रहेगा, इसकी नीडल जीरो पे रहेगी, राइट? ओके, करंट की डायरेक्शन अगर एक डायरेक्शन के बजाय उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाए तो उसकी डिफ्लेक्शन की डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगी, राइट? तो जो गैल्वेनोमीटर होता है वो देखने में किस तरह का होता है, इस तरह का होता है। यहाँ इसकी नीडल होती है जहाँ पे जीरो लिखा होता है।
इस तरह का ही गैल्वेनोमीटर होता है। अगर एक डायरेक्शन में करंट फ्लो होगी तो डिफ्लेक्शन इस डायरेक्शन में दिखाएगा, करंट दूसरी डायरेक्शन में फ्लो होगी तो करंट डिफ्लेक्शन इस डायरेक्शन में दिखाएगा। Is that okay? बात क्लियर है? तो नंबर वन, हम व्हीटस्टोन ब्रिज प्रिंसिपल समझेंगे। और व्हीटस्टोन ब्रिज कैसा होता है? इस तरह के चार रेजिस्टेंस और बीच में एक रेजिस्टेंस या गैल्वेनोमीटर, इस तरह का जो सर्किट होता है वो क्या कहलाता है? व्हीटस्टोन ब्रिज कहलाता है, राइट। अब इसके प्रिंसिपल को समझने के लिए हम यहाँ पे किसकी हेल्प लेंगे? किरचॉफ्स लॉ की, राइट। तो अब इसके व्हीटस्टोन ब्रिज के प्रिंसिपल को हम लोग समझते हैं। <laughs> ये वही व्हीटस्टोन ब्रिज है, राइट। और इस व्हीटस्टोन ब्रिज को समझने के लिए हम लोग यहाँ से, ये जो बैटरी है यहाँ से कुछ करंट ले लेते हैं आई। ये करंट I यहाँ पहुंचा, यहाँ पहुंचने के बाद दो पाथ मिले। सपोज यहाँ पे करंट पहुंच गया I one, तो यहाँ कितना करंट जाएगा? आई माइनस I one. ये जंक्शन था, जंक्शन पे के सी एल अप्लाई होना चाहिए, एम आई राइट? ये करंट I one यहाँ पहुंचा, राइट। अच्छा, अब एक बात समझें आप कि ये व्हीटस्टोन ब्रिज है, हमने क्या कहा था कि यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे जंक्शन देखना कितने, एक जंक्शन, ये दूसरा जंक्शन, ये तीसरा जंक्शन और ये चौथा जंक्शन। तो जहाँ पे चार जंक्शन होते हैं वहाँ पे हम लोग सिर्फ किरचॉफ्स लॉ अप्लाई कर सकते हैं, we can not use nodal method, right. तो नोडल मेथड से ये सब सॉल्व नहीं होने वाला, ये सिर्फ किरचॉफ्स लॉ से सॉल्व होने वाला है। ये करंट I one यहाँ पहुंचा, तो फिर वापस दो पाथ मिले, तो यहाँ से जो करंट जाना था वो चला गया आई जी, तो यहाँ जो करंट गया वो कितना गया? I one minus I G, right. I G current, I minus I G उधर चला गया, यहाँ से आया आई जी, यहाँ से आया आई माइनस I one, तो इसमें कितना करंट जाएगा? I minus I one plus I G. ये, ये करंट और ये करंट दोनों यहाँ पहुंचे, तो यहाँ नेट करंट कितना हो जाएगा? यहाँ पे करंट चेक करो, I minus I one plus I G plus उधर से करंट आ रहा है I one minus I G. Check करना जरा, ये आई जी प्लस का, ये आई जी माइनस का कैंसिल, ये I one minus का और ये I one plus का कैंसिल, तो क्या बचा? This is only आई। तो यहाँ पे वापस कितना करंट आ गया? आई। यही होना चाहिए था। यस, क्यों होना चाहिए था? क्योंकि जितनी करंट बैटरी के पॉजिटिव से बाहर जाएगी उतनी ही करंट बैटरी के नेगेटिव से वापस अंदर आ जाएगी, राइट। ओके, इसको बोल देता हूँ ए, ये बी, ये सी और ये डी, राइट। अब इसमें मैं एक एक करके एक एक क्लोज लूप लूंगा और सर्किट को सॉल्व करूंगा। पहला मैंने लिया close loop A B D A, close loop A B D A, right. यहाँ पे इस रेजिस्टेंस की वैल्यू है पी, इस रेजिस्टेंस की वैल्यू क्यू, ये आर और ये एस। रेजिस्टेंसेस की वैल्यू है P Q R S, right. और ये जो गैल्वेनोमीटर है, गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस कितना ले लेते हैं? जी, राइट। तो पी से क्यू गए, कोई सेल है नहीं।
सॉरी ए से बी गए, कोई सेल है? नहीं। बी से डी गए, कोई सेल है? नहीं। डी से ए गए, कोई सेल है? नहीं। तो इस पूरी क्लोज लूप में कोई सेल है ही नहीं। सेल नहीं है तो उनके ईएमएफ का सम कितना हो जाएगा? ज़ीरो, राइट। अब ए से बी गए, कोई रेजिस्टेंस है? यस, रेजिस्टेंस है पी, करंट है इसमें I one, तो इसका पोटेंशियल ड्रॉप लिखेंगे पी आई वन। यस, हम भी करंट, हम जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में करंट है, इसलिए पॉजिटिव लिखेंगे। फिर आ जाए बी से डी, बी से डी जाएँगे तो गैल्वेनोमीटर है, गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस होता है जी, तो resistance G, current I G, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? Plus of G I G. फिर डी से ए जाएँगे, डी से ए जाएँगे तो करंट हमारे सामने से आ रहा है, हम डी से ए जा रहे हैं, करंट इधर आ रहा है, रेजिस्टेंस है आर, तो पोटेंशियल ऑफ लिखेंगे माइनस में R I minus I one. Yes, इसको सॉल्व करने के लिए ये नेगेटिव वाले को इधर ले आता हूँ, तो मेरे पास आएगा R into I minus I one equals to P I one plus G I G. ये हमारे पास हो गई एक इक्वेशन, जिसको मैं बोल देता हूँ equation number one. Is that okay? अब एक इक्वेशन और हम यहाँ पे बनाएँगे, एक और क्लोज लूप लेंगे, क्लोज लूप ले लेते हैं ये वाला B C D B, close loop B C D B. तो मैंने यहाँ पे लिखा close loop B C D B, B से सी कोई सेल नहीं, सी से डी कोई सेल नहीं, डी से बी कोई सेल नहीं, कोई सेल नहीं तो नेट ईएमएफ कितना हो जाएगा? जीरो। बी से सी रेजिस्टेंस है क्यू, करंट है I one minus I G, तो मैंने लिखा Q I one minus I G. फिर सी से डी गए, रेजिस्टेंस है एस, करंट है I minus I one plus I G, हमारे अपोजिट आ रही है, हम जा रहे हैं सी से डी, करंट आ रही है डी से सी। मैं क्या लिखूँगा? Minus S into I minus I one plus I G. Yes, फिर हम जाएँगे डी से बी, डी से बी जाएँगे तो रेजिस्टेंस है जी और करंट आ रहा है सामने से आई जी, तो यहाँ पे लिखेंगे minus of I G, sorry G I G, minus of G I G, G current, G resistance, I G current. <coughs> Negative वालों को इधर लेके इस क्वेश्चन को फिर से लिख देता हूं, तो ये हो जाएगा S into I minus I one plus I G, ये भी इधर आएगा नेगेटिव वाला, तो plus G I G equals to यहाँ पे Q I one minus I G. ये आपके पास हो गई इक्वेशन नंबर टू।
ठीक है, बात क्लियर है। ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है। इसमें मैं एक कंडीशन अप्लाई कर रहा हूं, if the current through the galvanometer is zero, that means current is not flowing in the galvanometer, that means deflection in the galvanometer is zero, right? तो मैं क्या कह रहा हूं, if current in galvanometer is zero, that is if current in galvanometer is zero, that is deflection in the galvanometer is zero, अगर ऐसा इस सर्किट में है तो, तो ये इक्वेशन वन कैसे हो जाएगी? इक्वेशन वन हो जाएगी R into I minus I one equals to P I one, और ये जी आई जी क्या हो जाएगा? ज़ीरो। तो इसको मैं बोल दूंगा equation number three. Yes, similarly इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो करंट गैल्वेनोमीटर में करंट जीरो है, यानी कि आई जी की वैल्यू जीरो है, तो यहाँ पे ये आई जी भी जीरो, ये आई जी भी जीरो, ये आई जी भी जीरो। तो इक्वेशन क्या बन जाएगी? S into I minus I one equals to, ये वाला पार्ट तो जीरो हो ही गया, इधर आई जी जीरो हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? Q I one. This is equation number four. Yes, if this equation three is divided by equation four, equation three is divided by equation four, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, देखो R into I minus I one upon S into I minus I one is equals to P I one, P I one upon Q I one. Yes, इसमें जो कैंसिल होते हैं उनको कैंसिल कर दें। यहाँ पे आई माइनस I one से I minus I one cancel, यहाँ पे I one से I one cancel, आपके पास क्या आ गया? आपके पास आ गया P upon Q is equals to R upon S. Yes, यही this is the Wheatstone, uh, principle of Wheatstone bridge. क्या? If, if current in galvanometer is zero, then ratio of resistance P and Q will be equals to the ratio of resistance R and S. Ratio of resistance P and Q will be equals to the ratio of resistance R and S, and vice versa. And वाइस वर्सा, यानी कि इसका अपोजिट भी उल्टा है, यानी कि if ratio of resistance P and Q is equals to the ratio of resistance R and S, then current will not flow through this galvanometer. Is that okay? This is what the Wheatstone principle of Wheatstone bridge. इसको अपन थोड़ा सा और आगे समझते हैं, मैं लिख दे, मैं बता देता हूँ। <coughs> According to this principle, if ratio of resistance P and Q is equal to the ratio of resistance R and S, then no current flows through the galvanometer and vice versa. That means if current does not flow through the galvanometer, if current does not flow through the galvanometer, then the ratio of resistances P and Q is definitely equal to the ratio of resistances R and S. Is, yes, is that okay? तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वापस से, if IG is 0, then P upon Q, यानी कि ratio of resistance P and Q is definitely equals to ratio of resistance R and S. This is what the principle of galvanometer. और ये प्रिंसिपल हमें बहुत सारे सर्किट्स को सॉल्व करने के लिए हेल्प करेगा। Is that okay? चलिए सुनते हैं। ये क्वेश्चन है आपके पास, क्वेश्चन नंबर 1। इस क्वेश्चन को अगर आप ध्यान से देखेंगे, देखिए ये P है, this is P, this is Q, this is R and this is S. Yes, इन दोनों का ratio P upon Q is equals to what? R upon R, यानी कि वन रेशियो वन। इन दोनों का resistance R upon S is also R upon R, that is one ratio one. That means so देखिए इसको बोल देता हूं A, इसको B, इसको C, इसको D, तो ये कौन सी ब्रांच है? BD। तो क्या, because P upon Q is equals to R upon S, one ratio one, one ratio one, so current will not flow through the branch BD. इस वाली ब्रांच BD से करंट फ्लो नहीं होगा। और हमने क्या सीखा था, जिस रेजिस्टेंस से करंट फ्लो नहीं हो उसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस में कोई लेना देना नहीं है, वो हमारे किसी काम का नहीं है, उसको हटा दो। यस, और अगर इसको आप हटा देंगे तो आपका सर्किट कैसा बनेगा? आपका सर्किट बनेगा ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा बी, ये भी आर, ये भी आर, ये भी आर और ये भी आर। अब इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है। कैसे होगा? बीच वाली ब्रांच हट गई क्योंकि उसमें करंट फ्लो नहीं हो रहा था, तो आप क्या कहेंगे आर एंड आर ये दोनों किसमें हो गए? सीरीज में, तो इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस टू आर, ये आर और ये आर भी सीरीज में, तो इनका equivalent resistance two R, two R और टू आर पैरेलल में, क्या लिखेंगे? One upon R equivalent equals to one upon two R plus one upon two R, that means two upon two R, that means one upon R. तो इससे आपके पास क्या आ जाएगा? R equivalent equals to R, यानी कि इस पूरे सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आपके पास कितना आ गया? Capital R. That's the answer. बोलिए ये बात सबको क्लियर है क्या? Yes, okay. इसी तरह का एक और क्वेश्चन है, उसको और सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन है आपके सामने, इस क्वेश्चन को ढंग से समझिएगा। हाँ जी, ये सेकंड क्वेश्चन है। इसमें कुछ टर्मिनल्स गिवन हैं, इनको मैं नाम दे देता हूं। जैसे this is K, L, M, N, right. कितने रेजिस्टेंस कनेक्ट हैं? 1 2 3 4 5, ओके। <clears throat> ये एल पर एक रेजिस्टेंस ये कनेक्टेड है, एक रेजिस्टेंस ये कनेक्टेड है और एक रेजिस्टेंस ये कनेक्टेड है, और एम पे भी एक इधर कनेक्टेड है, एक इधर कनेक्टेड है और एक इधर कनेक्टेड है। तो मैं यहाँ पे क्या बना रहा हूँ, एक टर्मिनल बना रहा हूँ एल, एक टर्मिनल बना रहा हूँ एम, एक तरफ बना रहा हूँ के और एक तरफ बना रहा हूँ एन, राइट। अच्छा जी, के से एल एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है क्या? यस, तो आप यहाँ पे एक रेजिस्टेंस कनेक्ट करेंगे। फिर के से एम भी एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है क्या, ये वाला? यस, तो के से एम भी आपने एक रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया। अब एल से और एन, एल से एन एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है और एल से एम भी एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, और एम और एन के बीच में भी एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है। एन यहाँ पे इस पॉइंट बी से कनेक्टेड है और के यहाँ पे इस ए पॉइंट से रेजिस्टेंस कनेक्टेड है और सबकी वैल्यूज हैं आर। लो जी, ये तो वही पहले वाला क्वेश्चन हो गया। क्या हो गया? इन दोनों का ratio P, P upon Q one ratio one, R upon S one ratio one. तो बीच वाली ब्रांच में करंट नहीं जाएगा, बीच वाली करंट में ब्रांच में करंट नहीं जाएगा तो सर्किट कैसा बनेगा? इक्विवेलेंट सर्किट, इक्विवेलेंट सर्किट बनेगा कुछ ऐसा। ये टर्मिनल ए, ये terminal B, R R R R, ये वाला आर और ये वाला आर सीरीज में है तो इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो गया टू आर। ये वाला आर और ये वाला आर भी सीरीज में है तो इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो गया टू आर। ये टू आर और टू आर पैरेलल में है तो क्या लिखेंगे? One upon two R plus one upon two R, that means two upon two R, that means one upon R का उल्टा, तो आर इक्विवेलेंट यानी कि आर ए बी, ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? R, and that is the answer. बोलिए बात क्लियर है? ओके, इस क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन नंबर थ्री। ध्यान से देखेंगे तो ये भी बहुत अच्छे से समझ में आएगा आपको। क्या <clears throat> बस इस वाली ब्रांच को खोलकर बाहर रखना है और कुछ नहीं करना। ये भी सेम क्वेश्चन है, तीनों क्वेश्चन सेम है। क्या वापस बनाता हूं, हाँ जी समझना। इस टर्मिनल को बोलूं मैं के, इस टर्मिनल को बोलता हूं एल और इसको बोलता हूं एम। तो ये वाला के, ये एल और ये एम, यहाँ पे दो रेजिस्टेंस अंदर कनेक्टेड है, इनको बाहर लेके जा रहा हूँ। ये टर्मिनल हो गया ए और ये टर्मिनल हो गया बी। ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है, यही क्वेश्चन है ना। सुनिए जरा, ये कितना था आर, ये कितना था आर, ये कितना था आर, आर एंड आर. ये सेम क्वेश्चन ही तो हो गया। बीच वाली R upon R one ratio one, R upon R one ratio one, इसमें करंट नहीं जाएगा, करंट नहीं जाएगा तो इसको हटा देंगे। यस, इसको हटा दिया तो सर्किट कैसा बनेगा? तो सर्किट ऐसा बन जाएगा।
ये लीजिए, ये बी और ये ए, ये भी आर, ये भी आर, ये भी आर, ये भी R, R and R series में तो टू आर, ये आर और आर भी सीरीज में तो two R, two R two R parallel में तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू यानी कि आर ए बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर हो जाएगी। That's the answer. बोली बात क्लियर है? यस, ओके। हाँ जी, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। इसमें हमें क्या करना है, इसमें भी पहले ए एंड बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है, राइट? ओके, मैं तो यूँ समझ पा रहा हूँ, अगर इसको थोड़ी देर के लिए छुपा लिया जाए तो ये P है, ये Q है, ये R है और ये S है, बीच वाला G है। देखो इन इस R और इस R का रेशो वन रेशो वन, इस R और इस R का रेशो वन रेशो वन, यानी कि इस वाली ब्रांच में करंट नहीं जाएगा। करंट नहीं जाएगा तो इस सर्किट को वापस से बना के देख लो। बना के देखोगे तो कैसा बनेगा, ये आपका टर्मिनल ए, ये आपका terminal B, R, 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 R and R. Yes, अब चेक करना, आर और आर सीरीज में टू आर, ये वाला आर और ये वाला आर भी सीरीज में टू आर और ये आर है ही। यस, अब चेक करना ए और बी के बीच में टू आर, टू आर और आर, ये सब किसमें हो गए, पैरेलल में। तो आप क्या लिखेंगे, one upon two R plus one upon two R plus one upon R, which can be written as one upon two R plus one upon two R plus two upon two R, that means four upon two R का उल्टा, <laughs> यानी कि आर ए बी, यानी कि आर इक्विवेलेंट वैल्यू हो गई two R by four, that means R by two. ये हमारा आंसर आ गया। यस, अच्छा सुनो, ध्यान से सुनो, मैं एक बात कहता हूँ कि ये तो क्वेश्चन मेरा डायरेक्ट सॉल्व हो रहा था। देखो टू आर और टू आर पैरेलल में कितने हो जाते हैं, आर, तो यहाँ तक का आर और ये भी आर, आर और आर पैरेलल में होंगे तो क्या लिखेंगे, one upon R plus one upon R, यानी कि टू अपॉन आर का उल्टा आर बाई टू, तो भी आंसर आर बाई टू आना था। क्या कौन बोला, पहले इन दोनों का पैरेलल चेक सॉल्व किया, फिर जो आया उसको इसके पैरेलल के साथ सॉल्व किया। यस, तो भी इजीली सॉल्व होगा, राइट है। ओके, अब मुझे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है ए एंड डी के बीच में। ए एंड डी के बीच में चेक करने के लिए मैंने पहले क्या किया, हाँ जी, ये वाला जो है ना, ये ये तो है ए और ये है डी। थोड़ी देर के लिए मैंने, थोड़ी देर के लिए मैंने इस वाले रेजिस्टेंस को गायब कर दिया, हटा दिया थोड़ी देर के लिए। थोड़ी देर के लिए हटाया, सॉल्व करने से पहले वापस कनेक्ट कर लूँगा, राइट। चलो इसको हटा के सर्किट बना के देखता हूँ कैसा बनेगा। ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है डी, राइट। इसको खोल के बाहर रख दूं तो क्या हो जाएगा, तो ये बनेगा ये पॉइंट था ए, ये पॉइंट था डी, और ए और डी के बीच में एक रेजिस्टेंस और कनेक्टेड था कितना, आर। तो इसको और वापस से कनेक्ट कर देता हूं जिसको हटा दिया है। ये लीजिए, R R R R R. A और डी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है, तो बैटरी कहाँ कनेक्ट होगी, यहाँ पे। लो जी, मेरा क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया। कैसे सॉल्व हो गया, देखो जी, ये वाला आर और ये वाला आर, पी क्यू, ये वाला आर और ये वाला R, R and S, R upon R one ratio one, R upon R one ratio one, इसमें करंट नहीं जाएगा। जिसमें करंट नहीं जाएगा उसको मैं हटा दूंगा, जिसमें करंट नहीं गया उसको हटा दिया, सॉल्व हो गया। आर और आर सीरीज में तो इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस टू आर, ये वाला आर और ये वाला आर सीरीज में तो इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस टू आर, ये टू आर और टू आर और आर, ये तीनों किसमें हो गए, पैरेलल में। क्या लिखेंगे, one upon two R plus one upon two R plus one upon R, one upon R को लिख देता हूँ टू अपॉन टू आर, कुल मिला के ये क्या आ जाएगा, four upon two R, two से कैंसिल किया तो ये क्या हो जाएगा, टू अपॉन आर, और रिजल्ट क्या आएगा, इसका उल्टा, यानी कि R equivalent equals to R by two. तो इसमें आंसर क्या है आपके पास, आर ए बी की वैल्यू भी आर बाय टू और आर ए डी की वैल्यू भी आर बाई टू। बोलिए बात क्लियर है, ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये हमारा एक क्वेश्चन है, ठीक है जी। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करें, ये नीचे वाले सर्किट को ऑफ कर लें, गायब कर दें थोड़ी देर के लिए, इस नीचे वाले को। अगर इस नीचे वाले को अगर मैं गायब कर दूं तो आप क्या देखेंगे, ये हो जाएगा क्यू, ये हो जाएगा आर और ये हो जाएगा एस। देखिए अगर इस पूरे को छुपा लें तो ये पी क्यू आर एस, यानी कि इस बीच वाले में करंट नहीं जाएगा, हटा दो इसको। अब जरा ऊपर वाले को छुपा लो, इस ऊपर वाले को छुपा लो, ऊपर वाले को छुपा लिया तो ये, ये पी क्यू आर एस, ये क्या हो जाएँगे, पी क्यू आर एस हो जाएँगे। यस और नो? पहले ये पी और ये क्यू था, ये आर था, ये एस था, R upon R one ratio one, R upon R one ratio one, यानी कि इस वाले में करंट नहीं जाएगा, हटा दो। फिर ये पी, ये क्यू, ये आर और ये एस, यानी कि ये, ये आर और ये एस, तो अब बीच वाले में इसमें करंट नहीं जाएगा, तो इसको हटा दो। हो गया आपका क्वेश्चन सॉल्व। इन दो, इस वाले को और इस वाले रेजिस्टेंस को अगर हटा दें तो सर्किट कैसा बनेगा वो देखो आप। लो जी, ये टर्मिनल बी, ये terminal A, R R R R R और आर, ये आपका सर्किट बन गया। इस सर्किट में आर और आर सीरीज में equivalent resistance two R, R and R series में equivalent resistance two R, R और आर सीरीज में equivalent resistance two R, two R two R two R, ये सब किसमें हो गए, पैरेलल में। क्या लिखेंगे, one upon two R plus one upon two R plus one upon two R, that means three upon two R. ये किसकी वैल्यू है, one upon R A B की, यानी कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की। तो आर ए बी कितना हो जाएगा, टू आर बाई थ्री। ये आपके पास इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ गया। बोलिए बात क्लियर है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन है, ठीक। अब इसको सॉल्व करने के लिए आप समझें, देखो जी, पहले तो जैसा है उसी को सॉल्व करते हैं, फिर बाद में आगे समझ में आएगा। आपको ऐसा दिख रहा होगा कि ये वाला आर और ये वाला आर दोनों सीरीज में है। क्या दिख रहा होगा, ये वाला आर और ये वाला सीरीज में, तो इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, टू आर। इसी तरह से ये वाला आर और ये वाला आर सीरीज में, इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा टू आर। ये आर और ये आर भी सीरीज में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस टू आर, ये आर और ये आर भी सीरीज में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा टू आर। यस, अब जो मिल गया है उसका हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं। सुनो जी, इसके और इसके बीच में टोटल रेजिस्टेंस कितना है? टू are तो मैं यहाँ पे ये लिख दिया टू are. इस तरह से इसके और इसके बीच में, इन दोनों के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना है? ये रहा टू are. तो यहाँ ये भी टू are लिख दिया। इस पूरे का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस टू आर और ये वाला इक्विवेलेंट टोटल रेजिस्टेंस भी टू आर, ये भी टू आर, ये भी टू आर, ये आर, ये आर, ये आर और ये आर। मैं समझता हूँ क्वेश्चन सॉल्व हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि ये टर्मिनल था आपका ए, ये टर्मिनल था आपका बी। देखो पी क्यू आर एस, नीचे वाले को छोड़ो, सिर्फ ऊपर वाला देखो, पी क्यू आर एस, यानी कि इसमें करंट नहीं जाएगा। यस, अब नीचे वाले को देखो, पी क्यू आर एस, अब इसमें करंट नहीं जाएगा, यानी कि ये हट जाएँगे। हट जाएँगे तो नया सर्किट कैसा बनेगा? नया सर्किट बनेगा ये बी, ये ए, ये भी टू आर, ये भी two R, R R, two R, two R. ये सॉल्व करना है जी। जब ये सॉल्व करेंगे तो देखना टू आर और टू आर सीरीज में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? फोर आर. इस तरह से ये टू आर और ये टू आर सीरीज में कितना हो जाएगा? फोर आर. ये आर और ये आर सीरीज में कितना हो जाएगा? टू आर. और ये सब किसमें हो जाएँगे? पैरेलल में। तो क्या लिखेंगे आप? आप लिखेंगे one upon four R plus one upon two R plus one upon four R. Parallel के लिए ये किसकी वैल्यू है? वन अपॉन आर इक्विवेलेंट की वैल्यू, राइट। आगे सुनिए, इसको लिखेंगे one upon four R as it is. इसको भी फोर आर बनाने के लिए टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, तो two upon four R plus one upon four R, that means four upon four R, यानी कि वन अपॉन आर इक्विवेलेंट कितना हो गया? फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा तो ये हो जाएगा वन अपॉन आर, यानी कि वन बाय आर. तो इससे आपके पास रिजल्टेंट आ गया R equivalent equals to R. That's it. ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व हो गया। यस, ओके। ये फिर से एक क्वेश्चन है, इसको देखें और समझें। ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है। आप क्या देख रहे हैं, ये है पी, ये है Q, ये है R, ये है S, P upon Q two upon four यानी कि वन रेशियो टू। इस तरह से R upon S four upon eight यानी कि वन अपॉन टू, यानी कि क्या आ गया P upon Q equals to R upon S. इसलिए इस वाली ब्रांच में इसको बोल देते हैं resistance G, current in galvano in G equals to कितना हो जाएगा, जीरो। इसमें करंट नहीं जाएगा तो इसको आप क्या करेंगे, हटा देंगे यहाँ से, हटा दो, हटा दोगे तो दोबारा सर्किट बना लो, क्या बनेगा, ये ए टर्मिनल, ये बी टर्मिनल, ये टू ओम, ये फोर ओम, ये फोर ओम, ये एट ओम। हाँ जी, ये टू और फोर किसमें हो गए, सीरीज कॉम्बिनेशन में, कितना आएगा सिक्स ओम। ये फोर और एट किसमें हो गए, सीरीज में, कितना आएगा ट्वेल्व ओम। तो one upon R equivalent equals to one by six plus one by eight, oh sorry ये ट्वेल्व है, one by twelve, that means two by twelve plus one by twelve यानी कि थ्री बाई ट्वेल्व यानी कि वन बाई फोर। तो इससे आर इक्विवेलेंट की वैल्यू जो आई वो कितनी आ गई, four ohm. That is the answer. बोलिए बात क्लियर है? यस, ओके। ऐसा ही एक और क्वेश्चन हम आगे सॉल्व करते हैं। ये रहा, इसको भी दो पार्ट्स में सॉल्व करना पड़ेगा। इधर वाला छुपा लो, इधर वाला, इधर वाले की बात मत करो। अगर इधर वाले को हम हटा दें, अगर इसको अगर हम हटा दें तो ये पी क्यू, ये पी, ये क्यू, ये आर और ये एस। यस, इन दोनों का रेशियो थ्री अपॉन सिक्स यानी कि वन बाई टू, इन दोनों का ratio four upon eight one by two, one ratio two, one ratio two यानी कि इस बीच वाले में करंट नहीं जाएगा। बोलिए बात क्लियर है क्या? यस, ओके। नया सर्किट बना लो। वैसे तो बिना सर्किट बनाए इधर वाले को छुपा के देख लो, इधर वाले को रख लो। हाँ जी, इस बार इस वाले को छुपा लो और इन दोनों को देख लो। ये सिक्स, ये nine, six upon nine, six ratio nine, three से कैंसिल हुआ तो क्या आ जाएगा टू रेशियो थ्री, क्या आ जाएगा two ratio three. Eight ratio twelve, four से कैंसिल किया तो ये भी कितना आ जाएगा टू रेशियो थ्री, यानी कि इसमें भी करंट नहीं जाएगा। बोली बात क्लियर है? इन दोनों को हटाकर पूरा सर्किट बना लो, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखो पहला था थ्री ओम, फिर सिक्स ओम, फिर नाइन ओम, नीचे था four ohm, then eight ohm, then twelve ohm.
इधर टर्मिनल ए, इधर टर्मिनल बी, ये 3 ohm, 6 ohm, 9 ohm, 4 ohm, 8 ohm and 12 ohm. ये तीनों सीरीज में हो गए। 3 प्लस 6 9, 9 प्लस 9 18। यहाँ का total resistance 18 ohm, 4 plus 8 12, 12 plus 12 24 ohm. ये दोनों किसमें हो गए? 24 और 18 किसमें हो गए? पैरेलल कॉम्बिनेशन में। बस सॉल्व कर लो। 1 by eighteen plus 1 by 24, 72। इनका एलसीएम है 72। 72 बनाने के लिए ऊपर नीचे 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 अपॉन 72 प्लस इसको 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 3 अपॉन 72, यानी कि 7 अपॉन 72 का उल्टा क्या हो जाएगा? R A B equals to 72 upon 7 ohm and this is the final answer. बोलिए बात क्लियर है क्या? यस, ओके, आगे आ जाएँ। हाँ जी, ये एक और नया क्वेश्चन है। क्या कहता है कि ये 10 ओम, ये 20 ओम, ये 12 ओम, ये 8 ओम और ये क्या कह रहा है, ये एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करो। Find out the value of X so that current does not flow in galvanometer. Current does not flow in the galvanometer. अच्छा देखना ये दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन में है क्या? यस। और दो रेजिस्टेंस आर वन और are to parallel में हो तो उनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आता है? R one into R two upon R one plus R two. तो इन दोनों का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा twelve X upon twelve plus X. इन दोनों का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा twelve X upon twelve plus X. इसको तो आप बोल दो पी, ये है क्यू, ये आर और ये है S. And if if current in galvanometer is 0, then P upon Q must be equals to R upon S. बस इनमें वैल्यूज पुट करो और आंसर मिल जाएगा। क्या लिखेंगे सुनिए। <clears throat> P की value twelve x upon twelve plus x upon Q, Q रहा 8 equals to R upon S, ten upon twenty. इन दोनों को कैंसिल कर देंगे तो हो जाएगा वन रेशियो टू। तो आपके पास आ गया देखो जी, twelve x upon twelve plus x, ये है एट अपॉन वन डिवाइड में, तो ऊपर जाके मल्टीप्लाई होगा और उल्टा हो जाएगा, तो one by eight equals to one by two, two से इस एट को कैंसिल किया आएगा फोर, तो आपके पास आ जाएगा twelve x upon four into twelve plus x equals to one. इसको उधर भेज दो तो क्या होगा, twelve x equals to forty eight plus four x, इसको उधर लेके आए तो eight x equals to forty eight, तो x equals to forty eight by eight यानी कि सिक्स ओम। एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स ओम। यस, अब सुनो, वैसे तो सॉल्व हो ही गया, पर फिर भी एक क्रॉस चेक करें, इन दोनों का रेशियो क्या था, वन रेशियो टू, तो ऊपर भी दोनों का रेशियो क्या आना चाहिए, one ratio two. One ratio two के लिए ये अगर एट है तो ये कितना होना चाहिए, इस पूरे का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होना चाहिए फोर ओम। यस, एक्स की वैल्यू कितनी है आपके पास, सिक्स, क्रॉस चेक करो, ये सिक्स या ट्वेल्व, तो one by six plus one by twelve यानी कि two by twelve plus one by twelve यानी कि थ्री बाई ट्वेल्व यानी कि वन बाई फोर का उल्टा फोर ओम। That's it. बोलिए ये बात क्लियर है क्या? Yes, okay. So finally this is the last question of the day. इसके बाद हम कल बात करेंगे, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, इसको और सॉल्व करना है, राइट। ये के, ये एल, ये एम और ये एन। मैंने क्या किया था, इस एल और एम को यहाँ पे ऐसे मेंशन किया था, ये पॉइंट एल, ये पॉइंट एम, यहाँ पे हमने बना दिया था के और यहाँ पे हमने बना दिया था एन। हाँ जी, के और एल के बीच में एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है आर, मैंने कनेक्ट कर दिया। एल और एम के बीच में एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है आर, ये भी कनेक्ट कर दिया। फिर एम और एन के बीच में एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, ये भी कनेक्ट कर दिया, ये भी आर। और के और एम के बीच में, के और एम के बीच में कोई रेजिस्टेंस कनेक्टेड नहीं है, डायरेक्ट कनेक्टिंग वायर लगा हुआ है। इस तरह से एल और एन के बीच में डायरेक्ट कनेक्टिंग वायर पर लगा हुआ है। यहाँ पे है ए, यहाँ पे है बी, <coughs> इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है। तो देखो जी, मैंने आपको बताया था ये डायरेक्ट कनेक्टिंग वायर है, यानी कि शॉर्ट सर्किट है, यानी कि ये दोनों पॉइंट्स को डायरेक्ट मिला सकते हैं, क्योंकि जो पोटेंशियल यहाँ पर वी होगा, वी वन होगा, वही पोटेंशियल यहाँ पे वी वन होगा। इस तरह से अगर इसका पोटेंशियल we to है, देखो इनको एक बैटरी से कनेक्ट करो, राइट। अच्छा जी, तो इसका पोटेंशियल V1, तो इसका पोटेंशियल V2, ये V1 है तो ये भी कितना हो जाएगा V1, ये V2 है तो इसका पोटेंशियल भी कितना हो जाएगा V2, और सेम पोटेंशियल वालों को मिला देते हैं। यस, तो अब इसको दोबारा बनाओ। ये पॉइंट तो N तो चला जाएगा L के पास, तो ये, ये दोनों किसमें हो जाएँगे पैरेलल में, ये R, ये भी R, और यहां पे पहुंच गया पॉइंट N, right. और इसको यहां पे कनेक्ट कर देंगे इस वाले को, तो यहां से ये रेजिस्टेंस यहां कनेक्ट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा M, ये भी R, ये कनेक्टेड था positive of bat-, negative of battery से, ये कनेक्टेड था पॉजिटिव ऑफ बैटरी से, यानी कि ओहो इसको वापस बना लो, R R R, N point किससे कनेक्टेड था B से, M point किससे कनेक्टेड था, सॉरी M नहीं था, ये K था, this was point K, this was point K, point K किससे कनेक्टेड था A से, तो ये K और ये N, इनको बैटरी से कनेक्ट कर लिया, ये पॉइंट A, ये point B, R R R, parallel में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आएगा one upon R plus one upon R plus one upon R, ये किसकी वैल्यू है वन अपॉन आर, इक्विवेलेंट की कितना हो जाएगा थ्री अपॉन आर, तो R equivalent equals to R by three. Yes, बोलिए बात क्लियर है? चलिए एक बार फिर से सॉल्व करेंगे। मैं क्या करता हूं, यहां पे एक बैटरी कनेक्ट करता हूं। यस, इसका पोटेंशियल V1, इसका पोटेंशियल V2, यहां से लेकर यहां तक कोई रेजिस्टेंस कनेक्टेड नहीं है तो पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा। पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा तो इसका पोटेंशियल अगर V1 है तो यहाँ पे भी पोटेंशियल कितना हो जाएगा V1। इस तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक कोई रेजिस्टेंस नहीं है, रेजिस्टेंस नहीं है तो पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा। पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा तो इसका पोटेंशियल अगर V2 है तो इस पॉइंट का पोटेंशियल भी क्या हो जाएगा V2। Any doubt? Okay, यहां से लेकर यहां तक कोई रेजिस्टेंस नहीं है, यहां से लेकर यहां तक कोई रेजिस्टेंस नहीं है, रेजिस्टेंस नहीं है तो पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा। पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा तो V1 वाले पॉइंट इसका पोटेंशियल भी कितना हो जाएगा V1।
राइट। इसी तरह से यहाँ से लेकर और यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक कोई रेजिस्टेंस कनेक्टेड नहीं है। रेजिस्टेंस कनेक्टेड नहीं है तो जो पोटेंशियल इसका होगा वही पोटेंशियल इसका होगा, तो इसका पोटेंशियल हो जाएगा we to. Yes, okay. क्या लिखा था आपने? K L M N. Same potential वाले पॉइंट्स को जोड़ दो, that's it. तो के और एम का पोटेंशियल सेम है, तो मैंने यहाँ पे एक पॉइंट बनाया के एन एम। एल और एन का पोटेंशियल भी we to same है, तो यहाँ पे बनाया एल और एन। यस, अब के और एल के बीच में कितना रेजिस्टेंस कनेक्टेड है? एक। के और एल के बीच में एक रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया। एल और एम के बीच में कितना रेजिस्टेंस कनेक्टेड है? एक। ये एम और ये एन, इनके बीच में भी एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है। इस तरह से एम और एन के बीच में, ये रहा एम और ये एन, एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, तो आपने एक और रेजिस्टेंस कनेक्ट किया, आर आर आर। के किससे कनेक्टेड है? ए से। और एन किससे कनेक्टेड है? बी से। और ये किससे कनेक्टेड है? बैटरी से। इसका पोटेंशियल था we one, इसका पोटेंशियल था we to, तो इस पॉइंट का पोटेंशियल हो गया we to, इस पॉइंट का पोटेंशियल हो गया we one, और उनके बीच में तीन resistance R R parallel combination में है, तो क्या लिखेंगे? One upon R plus one upon R plus one upon R, that means three upon R का उल्टा R by three. That's the answer. बोली बात क्लियर है क्या? यस। तो अभी हमने क्या सीखा? व्हीटस्टोन ब्रिज। <coughs> वो क्वेश्चन जिसमें व्हीटस्टोन ब्रिज का कॉन्सेप्ट फॉलो हो रहा था। अगर क्वेश्चन ऐसा है जिसमें व्हीटस्टोन ब्रिज का कॉन्सेप्ट फॉलो ही नहीं हो रहा, फिर क्या करेंगे वो सुनो। आज नहीं सॉल्व करेंगे ये बात, सॉल्व करेंगे कल, पर आप तब तक सोचिए। यहाँ पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है ए और बी के बीच में, ठीक है। ये वन रेशो टू पर ये टू रेशो वन। अब इसमें this is not the balance state. इससे पहले जो कुछ पढ़ा था that was the balanced state of Wheatstone bridge, this is not a balance state of Wheatstone bridge. तो इन क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे ये बात हम करेंगे कल, राइट। यहाँ तक की बात सबको क्लियर है? ओके।